हेलो फ्रेंड्स, मैं gautam kumar आप सबों को एक बार फिर से Arjak Sangh Official TV चैनल में स्वागत करता हूं। साथियों, मेरे साथ फिर से माननीय arun kumar gupta जी जुड़ गए हैं और मैं उनसे जानूंगा कि आए दिन वीडियो के जो कमेंट बॉक्स होते हैं उसमें जो कमेंट आते हैं और जो विदेशी आर्य ब्राह्मण हैं उनका कमेंट आता है, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा कोसते हैं क्योंकि हमारे अर्जक शोषित मूलनिवासी में ढेर सारे महापुरुषों ने जन्म लिया। अगर नाम आ, लिया जाए तो काफ़ी घंटे समय लग जाते हैं। तो आज मैं जानूंगा कि क्या हमारे अर्जक शोषित मूलनिवासी में जितने ही महापुरुष जन्मे हैं, गौतम बुद्ध हो, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हो, कार्ल मार्क्स हो, चाहे जितने भी महापुरुष हैं, क्या इनके टक्कर के कोई ऐसे महापुरुष हैं ये विदेशी आर्य ब्राह्मणों में?
ये क्लियर है, मतलब कि जहाँ चाह है वहीं राह है, दर्शन है। दुनिया में खोजेगा जहाँ अभाव होगा वहीं आदमी खोजता है। रिसर्च वहीं होता है कि जहाँ अभाव होता है। आर्य लोगों को तो ऐश मौज से फुर्सत मिला नहीं। यहाँ के मूलवासी को इतना ये लोग जिल्लत के ज़िंदगी के लिए मजबूर कर दिया, पढ़ने लिखने पर पाबंदी, नाना प्रकार का सामाजिक अपमान, धन रखने का अधिकार नहीं यहाँ के नब्बे परसेंट मूलवासियों के साथ। और ये चंद दस परसेंट आर्य लोग इस देश को ब्राह्मणों ने इतना गुमराह किया, जितना इस देश को मुगल और अंग्रेज बर्बाद नहीं किया उससे ज़्यादा ब्राह्मण बर्बाद कर दिया। ब्राह्मण में एक भी वैज्ञानिक, एक भी समाज सुधारक आज तक पैदा नहीं हुआ। और कोई लिखा भी तो टोटल झूठ लिखा, चाहे तुलसीदास हो या कालिदास हो, चाहे कोनो दास हो। हम, मैं इस बात को कहूंगा कि तुलसी का रामायण और कबीर के साखी को लड़ाया जाए तो पाइए पटकर मारेगा कबीर का साखी रामायण को, क्योंकि साखी में कबीर के दर्शन में, कबीर के विचार में, कबीर के साहित्य में एक भी अपशब्द नहीं है, एक भी तिक्रम नहीं है, एक भी ढंग ढकोसला नहीं, और टोटल गाली है, टोटल तिक्रम है, टोटल झूठ है तुलसीदास के रामायण में। इनके सारे देवी देवता काल्पनिक है, सब झूठ पर आधारित है। एक भी तुलसीदास तो इतना अज्ञानी और मूर्ख था आदमी कि वो छितजल पावक गगन समीरा पांच तत्व से बना शरीरा, उसको विज्ञान का ज्ञान कहाँ से, कटम नहीं जानता था। वो पानी को तत्व मान लिया, हवा को तत्व मान लिया, जबकि हवा पानी तत्व है नहीं। और उसी का तुलना, उसी की बात करते हैं कि तुलसीदास महापंडित महाज्ञानी। तुलसीदास को तो कटम नहीं आता था, उसके पास ज्ञान कहाँ से तुलसीदास के पास। कबीर ज्ञानी थे, रैदास ज्ञानी थे, बुद्ध ज्ञानी थे, अंबेडकर ज्ञानी थे, ज्योतिबा फुले, पेरियार रामास्वामी नायकर, कार्ल मार्क्स, सब महाज्ञानी व्यक्ति थे।
और बैकवर्ड में जितने भी दार्शनिक हुए, समाज सुधारक, चूंकि ये लोग भुक्तभोगी थे, इन लोगों के जेहन पर, इन लोगों के ऊपर जो कष्ट, सामाजिक अपमान, सामाजिक प्रेशर जो था, नाना प्रकार का सामाजिक घृणा, द्वेष से ये लोग सराबोर थे। इसलिए इन लोगों ने दर्शन का सहारा लेके समाज को सचेत किया। सारा समाज ब्राह्मणवाद में नारकीय जीवन में जी रहा था, इससे मुक्ति दिलाने के लिए हमारे महापुरुष अच्छी अच्छी विचार सत्य पर चलने का उपदेश दिया। लेकिन तुलसीदास और इन आर्यों में, ब्राह्मणों में एक भी ज्ञानी या सच्चा आदमी एक ठो भी कोई पैदा नहीं हुआ। एक भी बुद्ध के टक्कर में आर्यों के पास कोई हुआ, अंबेडकर के टक्कर में एक भी हुआ, कबीर के टक्कर में एक ठो कोई गिना सकता है? अब इसमें देखना है कि हमारे समाज में बैकवर्डों में कबीर हुए, रैदास हुए, तुकाराम हुए, पलटू हुए, बुद्ध हुए, अंबेडकर हुए, जगदेव प्रसाद हुए, ललई सिंह यादव हुए, रामस्वरूप वर्मा हुए, पेरियार रामास्वामी नायकर, इन लोगों के टक्कर में हम लोगों में इतना दार्शनिक और सत्ता सच्चा दार्शनिक हुआ, इसका एगो सवर्ण ब्राह्मण या ऊंचे जाति के लोग चेला नहीं बने। और उसका टोटल झूठ पर लिखा हुआ झूठ का सारा भरभरा के बैकवर्ड चेला बन गया। क्यों बना? इसके पीछे कारण है कि सारे बैकवर्ड को दस परसेंट काट करके रख दिया, छत भी छत कर दिया। अगर न मान मानोगे तो तुमको काट देंगे, काट देता था। हम लोग बुद्ध के विचार को चलने के वजह से कटा गए, लेकिन ये आर्यों को काटे नहीं। अगर आर्य को काटने की बात होता तो थूक फेंक देता, अगर संगठित होकर नब्बे परसेंट तो ये लोग डूब के मर जाते। ऐसा हमारे लोग किस लालच में उसमें फंसे हुए, उसके जूता चाट रहे हैं, बूझ रहे हैं कि हम बहुत बेहतर काम कर रहे हैं। ये सब बात है, हम ये लोग अच्छा कर नहीं रहे हैं राष्ट्र के लिए। राष्ट्र को इस लोग गैतल खाना में ले जाएंगे, जो आज से हजार बरस पहले की स्थिति थी उसी स्थिति में देश जा रहा था।
तो साथियों, वीडियो के माध्यम से माननीय arun kumar gupta जी से हम लोगों ने जाना कि हमारे समाज में जितने महापुरुष हैं, अगर नाम लिया जाए तो घंटों समय लग सकते हैं। और विदेशी आर्य ब्राह्मणों में देखा जाए, विदेशी आर्यों में देखा जाए तो एक भी महापुरुष नहीं है जो हमारे महापुरुषों को टक्कर दे सके। लेकिन फिर भी वो लोग दस परसेंट होते हुए भी, मेरे साथ इतने महापुरुष होते हुए भी हम आज उन्हीं के गुलाम हैं। किस तरह से आज़ादी मिले माननीय arun gupta जी से हम लोगों ने जाना और कैसे हम लोग गुलाम बने हुए हैं इतनी दर्शन भरे महापुरुषों के साथ रहते हुए भी। तो विचार को समझे, महापुरुषों के दर्शन को समझे, तभी जाकर कुछ हो सकेगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जितना हो सके लोगों में शेयर कीजिए।